बांग्लादेश के अवामी लीग के सांसद अनवारुल अजीम की हत्या के मामले में एक के बाद एक सनसनीखेज जानकारी सामने आ रही है। राज्य पुलिस की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक इस घटना में तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। ढाका पुलिस ने सैयद अमानुल्लाह, मुस्तफिजुर और फैसल अली नाम के तीन लोगों को ढाका से गिरफ्तार किया। उनसे पूछताछ के बाद एक नया नाम सामने आया है। अख्तरुज्जमा उर्फ शाहीन सांसद हत्याकांड का मास्टरमाइंड था। बता दें कि अख्तरुज्जमा अमेरिकी नागरिक है। उसका मूल घर बांग्लादेश के जिनाईदाह इलाके में कोट चंदपुर है। आरोपी का भाई उस इलाके का मेयर है। वो मृत सांसद का दोस्त भी था। अख्तरुज्जमा की मृतक सांसद से व्यापारिक दुश्मनी थी और उससे इसे हत्या माना जा रहा है। बता दें कि बांग्लादेश के सांसद की तेरह मई को हत्या कर दी गई थी। उनका गला घोट दिया गया था। हत्या के बाद उनके शव को टुकड़े-टुकड़े करके फ्रीजर में रख दिया गया था। पुलिस का कहना है कि सांसद की हत्या में करीब सात लोग शामिल हैं। इनमें से छह बांग्लादेशी हैं। आरोपियों की सूची में अख्तरुज्जमा की प्रेमिका शिलास्ती रहमान का भी नाम है। हत्या से पहले अख्तरुज्जमा खुद कोलकाता स्थित फ्लैट पर पहुंचा था। उसके साथ गर्लफ्रेंड शिलास्ती भी थी। पुलिस का कहना है कि अख्तरुज्जमा देश वापस लौटे बिना नेपाल भाग गया। बांग्लादेशी पुलिस सूत्रों के मुताबिक आरोपी अमानुल्लाह को अख्तरुज्जमानी ने काम पर रखा था। हत्या के लिए करीब पांच करोड़ रुपए की सुपारी दी गई थी। दूसरी ओर इसे अमानुल्लाह ने जिहाद और सियाम नाम के दो बांग्लादेशी साथियों को अवैध रूप से सीमा पार करवाकर कोलकाता में किराए के फ्लैट में रहने के लिए पहुंचाया था। अमानुल्लाह ने मुस्तफिजुर और फैसल नाम के दो लोगों को हत्या की सुपारी दी थी। जांच के मुताबिक जिहाद और सियाम को छोड़कर बाकी लोग वैध दस्तावेजों के साथ भारत आए थे। हत्या के बाद वे अलग-अलग ढाका लौट गए। बात यहीं खत्म नहीं हुई। सांसद की हत्या के बाद शव भारतीय साथी को सौंप दिया गया। अमानुल्लाह ने पूछताछ के दौरान बांग्लादेशी पुलिस को ये बात बताई। पुलिस अब आरोपी भारतीय की तलाश कर रही है। बांग्लादेशी सांसद की हत्या की सनसनीखेज जानकारी सामने आई है। दो मुख्य आरोपी मुस्तफिजुर और फैजल अली तेरह दिनों तक कोलकाता के पार्क स्ट्रीट के सदर स्ट्रीट स्थित एक होटल में रुके थे। बांग्लादेश सांसद की हत्या के मामले में बांग्लादेश पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए गए तीनों लोगों में दो लोग मुख्य आरोपी हैं। दोनों आरोपियों ने पासपोर्ट दिखाकर होटल में प्रवेश किया था। अनवारुल अजीम बांग्लादेश की अवामी लीग के तीन बार के सांसद थे। इसी साल जनवरी में बांग्लादेश में हुए आम चुनावों में वो जैनेदाह चार सीट से चुनाव जीतकर बांग्लादेश की संसद के सदस्य बने थे।